हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से जुड़ी हुई दुनिया भर की सारी बड़ी खबरें एक एक करके बताने वाले हैं। तो यदि आप इन खबरों को जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। सबसे बड़ी खबर यहाँ पर अमीरात एयरलाइंस की तरफ से आ गई है। आपको ये बात पता होगी कि अमीरात एयरलाइंस 23 जून से भारत से अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू कर रही है, लेकिन इन फ्लाइटों से केवल वही लोग ट्रैवल करके जा सकेंगे जो लोग यूएई के रेजिडेंस होल्डर्स हैं, क्योंकि यहाँ पर यूएई की गवर्नमेंट के द्वारा 23 जून से यूएई के रेजिडेंस होल्डर्स के लिए फ्लाइटों को चालू कर दिया गया है, जिसकी उड़ान यहाँ पर अमीरात एयरलाइंस 23 जून से शुरू करने जा रही है। अगली बड़ी खबर यहाँ पर कनाडा को लेकर आ रही है। तो आपको बता दें कि यदि आप कनाडा में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो अभी भी आपको 14 दिन दूसरी कंट्री में स्टे करना पड़ रहा है, उसके बाद ही लोग कनाडा के लिए ट्रैवल करके जा पा रहे हैं। आपको बता दें कि कनाडा की तरफ से ये जो जानकारी सामने आ रही थी कि 22 जून से कनाडा भारत से अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू कर देगा, लेकिन आज 21 जून हो गई है और अभी तक कनाडा की गवर्नमेंट की तरफ से इसको लेकर कोई भी अपडेट नहीं आ रही है, जिससे कि ये साफ-साफ नजर आ रहा है कि कनाडा अब इस लगे प्रतिबंध को और भी लंबे समय के लिए बढ़ा सकती है। इसके साथ साथ अगली खबर यहाँ पर वैक्सीन सर्टिफिकेट को लेकर आ रही है। तो आपको बता दें कि भारत सरकार ने कोविन की वेबसाइट पर पासपोर्ट नंबर डालने की जो सर्विस को चालू की थी, उस सर्विस को अभी थोड़े समय के लिए बंद कर दिया गया है और अब आप कोविन की वेबसाइट पर जाकर वैक्सीन के सर्टिफिकेट में अभी फ़िलहाल अपना पासपोर्ट का नंबर नहीं डाल पाएंगे, क्योंकि इसमें कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आने के कारण इस सर्विस को थोड़े समय के लिए भारत सरकार के द्वारा बंद कर दिया गया है। और जैसे ही वो टेक्निकल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी उसके बाद इस सर्विस को फिर दोबारा से चालू कर दिया जाएगा। तो यदि आपने अभी तक अपने वैक्सीन के सर्टिफिकेट में पासपोर्ट का नंबर मेंशन नहीं करवाया है तो आपको घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि बहुत ही जल्दी इस सर्विस को फिर दोबारा से चालू कर दिया जाएगा। तो उसके बाद आप अपने वैक्सीन सर्टिफिकेट में पासपोर्ट का नंबर डाल सकेंगे। इसके अलावा अगली बड़ी अपडेट यहाँ पर भारतीय एयरलाइंस कंपनियों की तरफ से आ रही है। तो आपको बता दें कि आगे आने वाले समय में जितनी भी भारतीय एयरलाइंस कंपनियां वो अपने सभी फ्लाइटों को अब फुली वैक्सीनेटेड क्रू मेंबर्स के साथ ही ऑपरेट करने वाली है, क्योंकि आ रही खबर के अनुसार भारत की जितनी भी एयरलाइंस कंपनियां हैं उन सभी एयरलाइंस कंपनियों ने अपने सभी पायलट, सभी क्रू मेंबर्स और जितने भी एयरलाइंस में काम करने वाले लोग हैं सभी लोगों को वैक्सीन लगाने का काम शुरू कर दिया है। यानी कि इन सभी लोगों को वैक्सीन की दूसरी डोज लगाई जा चुकी है और इसके अलावा जो लोग बचे हुए हैं उन लोगों को भी वैक्सीन लगाई जा रही है। जिसके बाद आप जिस भी एयरलाइंस कंपनी से आप ट्रैवल करके जाएंगे तो उस एयरलाइंस कंपनी के सभी पायलट्स और क्रू मेंबर्स वैक्सीनेटेड होंगे। इसके अलावा अगली खबर यहाँ पर पाकिस्तान से जुड़ी हुई है। तो आपको बता दें कि पाकिस्तान और यूएई के बीच में अभी भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें चालू नहीं हैं और ये फ्लाइटें जुलाई महीने में ही चालू होने की उम्मीद नजर आ रही है।
आपको बताना चाहेंगे कि पाकिस्तान के बहुत सारे नागरिक अभी भी यूएई में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं, लेकिन फ्लाइटों के ना चालू होने के कारण ये सभी लोग ट्रैवल नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर भारत के लिए अच्छी खबर है कि यूएई की सरकार 23 जून से भारतीयों के लिए अपनी फ्लाइटों को चालू कर रही है, लेकिन वहीं पाकिस्तान के लोगों को अभी भी और थोड़े समय के लिए इंतजार करना पड़ेगा। तो दोस्तों, आज की इन खबरों में फिलहाल इतना ही रखते हैं। एयरलाइंस और ट्रैवल से जुड़ी हुई और भी जानकारी जानने के लिए आप इस चैनल के साथ बने रहे और चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन दबाकर जरूर सब्सक्राइब कर लें।